हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rewan study यूट्यूब चैनल में। दोस्तों मैं वाई सिंह आज आप सबके साथ हूं एक बार फिर से g.k mock test का भाग उन्नीसवां लेकर। तो दोस्तों देखते हैं भाग 19 के सवाल। पहला सवाल है दोस्तों, वैदिक कालीन प्रसिद्ध दशराग या दशराज युद्ध किस नदी के किनारे लड़ा गया? तो दोस्तों पूछा गया है कि वैदिक काल में जो दशराज युद्ध युद्ध है या इसी को दशराज के नाम से भी जानते हैं, ये किस नदी के किनारे लड़ा गया? तो दोस्तों ये युद्ध ऋग्वेद के सातवें मंडल में वर्णित है। कौन से मंडल में दोस्तों? सातवें में। और इसमें राजा सुदास, एक तरफ थे राजा सुदास व दूसरी तरफ थे दस राजा मिलकर इस युद्ध को लड़े थे। इसीलिए दस राजा होने के कारण इसको दस राज, दस राज या दस राजा या दस राज युद्ध कहा गया। और ये किस नदी किनारे लड़ा गया था? परुष्णी। परुष्णी या वर्तमान में इसको क्या बोलते हैं? रावी नदी। ठीक है दोस्तों। अच्छा, वर्तमान में वितस, वितस्ता नदी को क्या बोलते हैं? एक बार और बता चुका हूँ, एक बार फिर से बता देता हूँ। झेलम, सिंधु सिंधु है, विपाशा ब्यास है। ठीक है दोस्तों, तो इसका ऑप्शन नंबर हमारा बी सही हो जाएगा। देखते हैं अब अगला सवाल। अगला सवाल है, सरकी वंश का शासन किस स्थान पर था? तो दोस्तों मलिक सरवर या इसी को मलिक उस सर्क, ये उसको उपाधि मिली थी, इसी ने सन 1401 में सरकी वंश की स्थापना की। तो उसने पूछा है किस स्थान पर, मतलब क्षेत्र पूछ रहा है, तो कौन सा था? मालवा, रोहिलखंड, बुंदेलखंड, जौनपुर, इनमें से कौन सा क्षेत्र था? तो दोस्तों सरकी वंश चलता था जौनपुर वाले क्षेत्र में, जौनपुर। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। देखते हैं अब अगला सवाल। अगला सवाल है, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस नदी पर है? तो सबसे ऊंचा जलप्रपात है कौन सा दोस्तों? जोग या गरसोप्पा, या गरसोप्पा जलप्रपात, जो कर्नाटक में है। इसकी ऊंचाई है दो सौ चौवन मीटर। ठीक है दोस्तों, और ये शरावती नदी पर है। किस नदी पर है दोस्तों? शरावती, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। देखते हैं अब अगला सवाल। अगला सवाल है, अच्छा यही है जोग प्रपात, जलप्रपात, ये उसकी फोटो है। अगला सवाल है, भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर कौन सा है? तो भारत का ही नहीं बल्कि पूरे एशिया का पहला है, एशिया का प्रथम परमाणु रिएक्टर, जिसे 1956 में चालू किया गया या छप्पन में तैयार हुआ। और ये कहाँ? तत्कालीन बम्बई प्रांत में, यानी कि उस समय कौन सा प्रांत था? बम्बई। बम्बई में कहाँ? ट्रॉम्बे।
यानी कि वर्तमान में महाराष्ट्र में पड़ता है। तो इसका नाम क्या था? अप्सरा। ठीक है दोस्तों, भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर कौन सा माना जाएगा? अप्सरा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, विश्व पुस्तक मेला निम्न में से किस शहर में लगता है? तो दोस्तों विश्व पुस्तक मेला प्रतिवर्ष जनवरी में, जनवरी के प्रथम पखवाड़े में, यानी कि पहले पंद्रह दिन में, फर्स्ट पंद्रह फिफ्टीन डेज, कहाँ लगता है? नई दिल्ली में। ठीक है दोस्तों, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? न्यू दिल्ली। न्यू दिल्ली में भी अगर पूछा जाए कहाँ? प्रगति मैदान। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। देखते हैं अब अगला सवाल। अगला सवाल है, पूछा गया भारतीय स्टेट बैंक का नया मैनेजिंग डायरेक्टर यानी कि एमडी किसे नियुक्त किया गया है? तो वर, वर्तमान में या हाल ही में किसे किया गया था दोस्तों? श्रीनिवासुलू शेट्टी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। वर्तमान में कौन है एसबीआई का एमडी? श्रीनिवासुलू शेट्टी। देखते हैं अब अगला सवाल। अगला सवाल है, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट सवाल है। विश्व प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2020 में भारत का स्थान क्या रहा? मतलब जो 2020 की सूची आई है इसमें भारत का स्थान क्या रहा है? तो उसमें भारत आठ पायदान ऊपर आया है, मतलब आठ पायदान और अच्छा सुधार हुआ है। ठीक है दोस्त, इसमें कुल 132 देशों में भारत का स्थान रहा है 72, यानी कि बहत्तरवां। 132 देशों में भारत का कौन सा स्थान रहा है? बहत्तर। अच्छा, पिछले साल का 80 था, तो ये आठ पायदान ऊपर आया है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। टिड्डी दल को वर्तमान में सबसे ज़्यादा कोविड नाइन्टीन की तरह ही ये टिड्डी दल की समस्या चल रही है, तो इसको महामारी घोषित करने वाला विश्व का प्रथम देश कौन सा है? सोमालिया, नाइजीरिया, पाकिस्तान और डी भारत। तो सबसे पहले इसको महामारी घोषित किया था सोमालिया ने। किसने किया था दोस्तों? सोमालिया ने। सोमालिया एक अफ्रीकी देश है, पूर्वी अफ्रीका का देश है। ठीक है दोस्तों, देखते हैं अगला सवाल। अच्छा, ये है मैप, तो ये रहा अफ्रीका का, ये पूरा अफ्रीका है। और सोमालिया की बात करते हैं तो यह है सोमालिया, ये जो ये येलो कलर में है यही है सोमालिया। ठीक है दोस्तों, अफ्रीका के पूर्वी भाग में है। देखते हैं अगला सवाल।
अगला सवाल है, भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो भारतीय विज्ञान संस्थान 1909 में खोला गया था। कहाँ पे? कर्नाटक में। कर्नाटक में कहाँ? बेंगलुरु। कर्नाटक की राजधानी क्या है? बेंगलुरु। तो यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही होगा। देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, बर्फ में स्केटिंग करना दर्शाता है कि दाब बढ़ने पर, स्केटिंग के लिए हम उस पर बर्फ पे प्रेशर डालते हैं ना, दाब बढ़ने पर बर्फ का गलनांक बढ़ जाता है, घट जाता है, अपरिवर्तित रहता है, ज्ञात नहीं कर सकते। तो दोस्तों गलनांक बर्फ का घट जाता है, तभी तो स्लिप होते हैं जल्दी जल्दी। ठीक है दोस्तों, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, मैं हिंदू क्यों हूँ नामक पुस्तक के लेखक का नाम पूछा गया है। नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो ऑप्शन में है मोहन, मोहन भागवत, शशि थरूर, राजा राममोहन राय, लाल कृष्ण आडवाणी। तो दोस्तों इस पुस्तक के लेखक हैं, ये काफ़ी चर्चा में रही थी पुस्तक, शशि थरूर। ये राजनेता भी हैं, लेखक भी हैं, ऑप्शन नंबर बी। तो काफ़ी चर्चा में पुस्तक रही थी पिछले साल। ये हैं शशि थरूर, इस पुस्तक के लेखक हैं और ये इनकी पुस्तक है मैं हिंदू क्यों हूँ, काफ़ी चर्चा में रही थी, बेस्ट सेलर बुक है ये। देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, हाल ही में चर्चा में रहा युद्ध अभ्यास शक्ति किन किन देशों के मध्य संपन्न हुआ था? तो शक्ति युद्ध अभ्यास हाल ही में यानी कि पिछले वर्ष अक्टूबर में कहाँ पे हुआ था? बीकानेर में। अगर बीकानेर में भी अगर पूछा जाए कहाँ पे, तो हुआ था महाजन फायरिंग फील्ड में, फायरिंग फील्ड। ठीक है दोस्तों, और ये किन किन देशों के मध्य हुआ था? भारत और फ्रांस, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर है। देखते हैं अब अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द उद्देशिका में नहीं है? पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक, गणराज्य, डी लोक कल्याण। तो दोस्तों इनमें से ऊपर के तीनों शब्द प्रस्तावना में हैं, यानी दिए हुए हैं, लोक कल्याण नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। नहीं पूछा गया था, ये भी गौर करने वाली बात है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर होगा। देखते हैं आगे। अच्छा, ये उद्देश्य का है, इसको हम देख लेते हैं। इसमें कौन कौन से शब्द दिए हुए हैं। पहला दिया हुआ है संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, ये पहला हो जाएगा। दूसरा है समाजवादी, तीसरा है पंथ निरपेक्ष, चौथा है लोकतंत्रात्मक, पांचवा गणराज्य। तो ये पांच शब्द हैं, इनमें से लोक कल्याण तो कहीं नहीं मिला ना हमको, तो बस यही पांच शब्द हैं और उनको क्रम से भी याद करना पड़ता है दोस्तों, याद कर लेना आप लोग भी। देखते हैं अब आगे सवाल, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत संसद का उपबंध किया गया है?
यानी पूछा गया है सवाल में कि संसद भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के तहत बताई गई है? तो भारतीय संविधान में 79 आर्टिकल यानी कि अनुच्छेद उन्यासी के तहत संसद का प्रावधान है। अच्छा, अब ऑप्शन के हिसाब से देखते हैं क्या क्या लिखा है। अनुच्छेद चौहत्तर, चौहत्तर में मंत्री परिषद है, मंत्री परिषद। उन्यासी हमारे क्वेश्चन का आंसर है, यानी कि क्या है, संसद है। ठीक है, अस्सी में क्या है, संसद का उच्च सदन यानी कि राज्यसभा। इक्यासी में निम्न सदन रहेगा, लोकसभा। ठीक है दोस्तों, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर है। देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, मूल संविधान में अनुसूचियों की संख्या, मूल संविधान में अनुसूचियों की संख्या कितनी थी? तो दोस्तों मूल संविधान में अनुसूचियों की संख्या वर्तमान में अच्छा कितनी है? वर्तमान में अनुसूचियों की संख्या बारह है। ठीक है दोस्तों, मूल संविधान में थी आठ और प्रथम अनुसूची सॉरी अगली यानी कि अनु नवीं अनुसूची कब जोड़ी गई थी? प्रथम संविधान संशोधन द्वारा, प्रथम संविधान संशोधन द्वारा। और वो कौन सी थी? नौवीं। नौवीं अगर पूछा जाए कौन सी? भू सुधार से संबंधित थी, भूमि के सुधार से। ठीक है दोस्तों, तो answer number sorry option number A हमारा सही आंसर होगा। देखते हैं अगला सवाल। अगला क्वेश्चन है, मूल ढांचे का संबंध निम्न में से किस वाद से है? यानी कि किस केस से मूल ढांचे का सिद्धांत आता है? तो ऑप्शन देख लेते हैं, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य, अरुणा शानबाग बनाम भारत संघ, इंडियन एक्सप्रेस बनाम भारत संघ। तो दोस्तों इसका संबंध है 1973 में हुआ था केशवानंद बनाम केरल राज्य, 1973 में इसमें मूल ढांचे का सिद्धांत आया था। मूल ढांचे का सिद्धांत का अर्थ है कि संविधान या प्रस्तावना में संशोधन तो किया जा सकता है यदि मूल ढांचे का सिद्धांत आता है। मूल ढांचे का सिद्धांत क्या मतलब हुआ? जैसे जो अभी हमने शुरू के पिछले सवाल में वो पांच शब्द पढ़े थे ना, जैसे संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, लोकतंत्रात्मक गणराज्य, अगर इनसे छेड़छाड़ होती है तो संशोधन नहीं किया जाएगा। तो जैसे कि जैसे उसमें दिया हुआ है लोकतंत्र, भारत कैसा देश है, लोकतंत्रात्मक गणराज्य, अगर आप चाहें कि इसको हटा देंगे तो फिर संशोधन नहीं किया जा सकता, वैसे किया जा सकता है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर होगा, यानी कि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, खिलाफत आंदोलन का गठन निम्न में से किसने किया था? तो खिलाफत आंदोलन का गठन 1919 में, उत्तर प्रदेश, रामपुर उत्तर प्रदेश के दो भाई थे, कौन कौन से? मोहम्मद अली, ये मोहम्मद अली जिन्ना नहीं है दोस्तों, याद रखना, और मौलाना शौकत अली। इनको किस नाम से जाना गया इतिहास में? अली बंधु। और भी लोग थे, ये दो ज़्यादा मुख्य हैं। तो इन दोनों ने खिलाफत आंदोलन का गठन किया था। तो क्या हो जाएगा आंसर? अली बंधु। अच्छा, अगर कहीं पूछा जाए कि खिलाफत आंदोलन क्यों चलाया गया था, तो किसके सम्मान में चलाया गया था? तुर्की के खलीफा के सम्मान में। ठीक है दोस्तों, अंग्रेजों के विरुद्ध था। और ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन जल से हल्का होता है? Sodium, calcium, thorium, uranium. तो ये तो तीनों भारी हैं, यानी कि सोडियम सबसे हल्का होगा, ऊपर रहता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, वैदिक काल में राजाओं को स्वेच्छा से दिए जाने वाले कर को क्या कहा जाता था? राजा को जो लोग जो कर भेंट करते थे या जो भी गिफ्ट देते थे उसको क्या कहा जाता था वैदिक काल में? तो उसको कहा जा कहा गया है बलि, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर होगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, आज का आखिरी है, वियना सभा का आयोजन किस वर्ष किया गया था? तो दोस्तों वियना सभा का आयोजन ओजोन के परत के संरक्षण व बचाव हेतु 1985 में वियना यानी कि ऑस्ट्रिया में किया गया था। वियना कहाँ पे है? ऑस्ट्रिया की राजधानी है। ठीक है दोस्तों, और ये ओजोन से संबंधित पहला आयोजन था किसी भी प्रकार का। तो 1985 यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर होगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। सॉरी, आज के सवाल यहीं पे समाप्त होते हैं। अब यह कल का सवाल देखते हैं। कल आपसे पूछा गया था माधव राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? तो मैं पहले भी बता चुका था, माधव राष्ट्रीय पार्क शिवपुरी यानी कि मध्य प्रदेश में स्थित है, शिवपुरी एमपी में पड़ता है, जिसे उन्नीस सौ अंठावन या 58 में राष्ट्रीय पार्क का दर्जा प्राप्त हुआ था। पहले भी बता चुका हूँ, काफ़ी डिटेल में बता चुका हूँ। अगर आपने वीडियो ना देखा हो तो प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। ये रहा आपका आज का सवाल। आज का सवाल बिल्कुल आसान सा है, गौतम बुद्ध का जन्म स्थान क्या था? ये मैं पहले भी पूछ चुका हूँ, सॉरी पहले भी मैं बता चुका हूँ। तो इसका जवाब आप लोगों को उसी तरह से कमेंट बॉक्स में देना है। ठीक है दोस्तों, और जितना ज़्यादा लिख कर दें तो उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा, आप सबके लिए भी याद रखने में ज़्यादा मदद मिलती है। जब तक सवाल को आप लिखेंगे नहीं तो याद नहीं होगा। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं नौ बजे रात को। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को subscribe करें, वीडियो शेयर like करें, शेयर करें, अपने दोस्तों को भी बताएं। ठीक है दोस्तों, thank thank you आज के लिए।